नमस्कार दोस्तों, मैं ravi shakya और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल shakya ravi bauddh में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि बौद्ध धर्म में जब कोई व्यक्ति की डेथ हो जाती है या लेडीज की डेथ हो जाती है तो उसका अंतिम संस्कार किस प्रकार करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा, जो हमारे चैनल पर नए आ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लें। इससे दोस्तों होगा क्या, जो भी हम नई वीडियो अपलोड करेंगे वो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी और आप वो वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, बौद्ध धर्म तर्क और विज्ञान पर आधारित है, इसलिए समय और परिस्थितियों के हिसाब से काम करते हैं। रूढ़िवादी परंपराओं में रूढ़िवादी परंपराओं में नहीं बंधे होते हैं, इसमें कोई अंधविश्वास और पाखंडवाद नहीं होता है। फिर भी दोस्तों, मौजूदा हालत में कुछ इस प्रकार से अंतिम संस्कार करते हैं, वो देख सुनिएगा और समझिएगा ध्यान से। तो दोस्तों, सब यात्रा कैसे ले जाएंगे? सबसे पहले मृतक जो जिसकी डेथ हुई है, लेडीज या जेंट्स, उसको नहलाएंगे। नहलाने के बाद अगर वो बुद्धिस्ट है तो उस पर पंचशील की चादर डाली जाएगी। अगर बुद्धिस्ट नहीं है तो उस पर नीला कपड़ा या सफ़ेद कपड़े की चादर डाली जाएगी। और दोस्तों, सब यात्रा के सब यात्रा के लिए कुछ लोग आगे पंचशील लेकर के चलेंगे, कुछ लोग पीछे पंचशील लेकर के चलेंगे और सबको ले जाते समय कुछ इस प्रकार से बोलेंगे, जीवन मरण सत्य है, बुद्ध नाम सत्य है, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। इन्हीं कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं, राम नाम सत्य नहीं करते हैं। अगर नाम नाम सत्य है तो आप किसी हॉस्पिटल में बीमार व्यक्ति के पास जा करके राम नाम सत्य बोल दीजिए, पता चल जाएगा कितना सत्य है। अगर राम नाम सत्य है तो आप कि-, किसी शादी में या किसी फंक्शन में जा करके बोल दीजिएगा राम नाम सत्य है, आपको पता चल जाएगा कितना सत्य है। अब दोस्तों दूसरा सवाल आता है कि बौद्ध धर्म में अगर व्यक्ति मर जाता है तो उसको जलाना चाहिए या दफनाना चाहिए या जल प्रवाह करना चाहिए। इसको भी हम जरा ध्यान से समझेंगे। यहाँ भी दोस्तों समय पर जैसी स्थिति हो उसी हिसाब से काम करते हैं। दफनाना सबसे उचित होता है। वो क्यों दोस्तों? क्योंकि सबसे कम खर्चा और प्रदूषण प्रदूषण ये सब कुछ नहीं हो पाता है, इसलिए दफनाना सबसे अच्छा होता है। जलाना दोस्तों, अगर किसी के यहाँ पर, अ, दफनाने के लिए जगह नहीं है, मिट्टी नहीं है, तो वहाँ पर जलाया भी जा सकता है। और दोस्तों जल प्रवाह, जल प्रवाह दोस्तों जो नदी के किनारे रहते हैं वो लोग जल प्रवाह भी कर देते हैं, जिसमें दोस्तों भारी पत्थर या वजन कुछ बना के उसको जल में प्रवाह कर देते हैं, जल में बहा देते हैं। अब दोस्तों सवाल आता है संस्कार कैसे करवाएं। सबका संस्कार दोस्तों बौद्ध भिक्षु या बौद्धाचार से ही करवाएं या खुद करें, किसी ब्राह्मण को बुला करके संस्कार ना करवाएं। संस्कार में निम्नलिखित सूत्र का पाठ करते हैं। संस्कार में दोस्तों त्रिशरण, पंचशील, पत्तीदान और सुख गाथा का पाठ करते हैं। अब दोस्तों शांति पाठ, शांति पाठ कैसे करते हैं? दोस्तों शांति पाठ दो या चार दिन में ही करवा लेना चाहिए, जैसे आप व्यवस्था कर सकें उतनी जल्दी ही करें। मृत्यु भोज दोस्तों बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि मृत्यु भोज से होता क्या है दोस्तों, जिसके यहाँ पर मृत्यु हुई है उस पर और ज़्यादा कष्ट हो जाता है। और दोस्तों मृत्यु भोज एक अंधविश्वास और पाखंडवाद है और मृत्यु भोज खाने वाले उसके दोषी होते हैं। अब दोस्तों सवाल आता है शांति पाठ क्यों कराते हैं? कुछ लोगों का कहना है कि मरने वाले की आत्मा को शांति मिलेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि शांति तो जो परिजन है, वो जिसके यहाँ पे मृत्यु हुई उसके घर वाले हैं, शांति तो उन लोगों को चाहिए। जो व्यक्ति मरा है वो तो शांत ही हो चुका है, उसको और क्या शांति चाहिए? शांति तो उन लोगों को चाहिए जो उसके घर पे हैं। इसलिए दोस्तों शांति पाठ जल्दी कराने से उनके जो जिनके यहाँ पे मृत्यु हुई है उनके घर वालों को सुख और शांति थोड़ी मिलेगी, जिससे दोस्तों जो मृतक के घर वाले हैं उनका उनसे ध्यान उठ करके थोड़ी काम काज में लग जाएगा और वो फ्री हो जाएंगे। हाँ भाई हम शांति पाठ करा चुके हैं, अब नो टेंशन। इस प्रकार परिजनों को तथागत गौतम बुद्ध की कुछ कहानियां सुना करके लोगों के दुख को दूर करने की कोशिश करते हैं और मृतक के जीवन काल की अच्छी बातों को लोगों को बताते हैं। रिश्तेदारों और परिजनों को मृतक के बारे में बोलने के लिए प्रेरित करते हैं और मृतक द्वारा किए गए काम की प्रशंसा करते हैं कि हाँ भाई इन्होंने ये काम अच्छे किए थे, ये इनका अच्छा रहा, ये सब कुछ करके उनको शांति देते हैं। और दोस्तों इसी प्रकार से बौद्ध धर्म में अंतिम संस्कार होता है। तो दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो जरा सी भी अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर कर दें। और दोस्तों चलिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमो बुद्धाय, जय सम्राट, जय भीम, जय भारत।